स्वागत आपका स्वीट कॉमबेट के अगले पार्ट में दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं और अगर आपने प्राणे एपिसोड नहीं देखे हैं तो हमारी आप से रिक्वेस्ट है कि इस स्रीज के पिछले एपिसोड को देखें तब ही इस सुपब स्रीज की कहानी आप सभी को समझ मैंगी तो पिछले एपिसोड में कॉलेज के प्रिंसिपल ने तीनों लड़कियों और मिंग टैन को पहुत ही डाटा था लेकिन तीनों लड़कियों ने उन्हें धंकी दी थी कि अगर वो मिंग टैन को पनिश करेंगे तो हम तीनों कॉलेज छोड़कर चले जाएंगी अब प्रिंसिपल जरा सोच विचार करते हैं कि चलो तुमें एक और चांस दी देता हो और अब की बार जो टूनामेंट होगा उसमें मिंग टैन का परफॉर्मेंस देख कर ही मैं इस बारे में फैसला करूंगा फिर वो मिंग टैन से कहते हैं कि ये सीनियर्स तुम्हें कितना सपोर्ट करते हैं इसलिए मैंने फैसला किया है कि इन तीनों के खातिर मैं जी जान से ट्रेनिंग लूँगा और इस टूनामेंट में जरूर अच्छा परफॉर्म करूँगा अब अगले सीनियर्स मिंग टैन फैंग यू को थैंक करता है और कहता है कि मुझे बचाने के लिए आपने खुद कॉलेज के प्रिंसिपल से बात की और मेरे लिए आप दूसरे कॉलेज के स्टूडेंट से लड़ने को भी तियार हो गई थी इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत थैंक्यू आपका लेकिन हम रिशा की तरह फैंग्यू को पता नहीं होता कि उसको क्या कहना चाहिए वो कह देती है कि मैं तुमारे लिए ये सब कर रही हूँ इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुमको पसंद करते हूँ मैं तुमारे लिए ये सब इसलिए कर रही हूँ क्योंकि तुम इस college के एक special student हो अब मिंग 10 कहता है कि मैं ये कभी नहीं सोचूंगा कि आप मुझको पसंद करेंगी लेकिन thanks for everything और ये कहकर वो चला जाता है उसके जाने के बाद फैंग्यू को उसकी आखरी बात खटकती है कि उसने ऐसा क्यूं कहा कि वो मेरे बारे में ऐसा कभी नहीं सोचेगा और अब वो खुद को कोसने लगती है कि शायद मैं ही उसको चाहती हूँ वो मेरे बारे में ऐसा नहीं सोचता अब अगले दिन मिंग 10 अपनी टरिनिंग शुरू कर देता है और सुबा सुबा रनिंग ले निकल पड़ता है तब ही रास्ते में उसको मिया मिल जाती है और दोनों रनिंग करने लगते है मिया ने शुरू से अब तक उसके लिए जो किया था उसके बारे में सोचकर मिंग 10 बहुत ये खुश होता है अब कुछ दूर पर जाओमी भी उनको जोईन कर लेती है तो मिंग 10 को याद आता है कि पहले दिन से अब तक जाओमी ने उसके लिए बहुत कुछ किया है आगे फैंक्यो मिलती है और वो भी इनको जोईन करती है और उसने हर कदम पर मिंग्टैन के लिए बहुत कुछ किया था ये सब सोचकर मिंग्टैन इनके बीच बहुत ही अच्छा फिल करता है और इस तरह मिंग्टैन की ट्रेनिंग शिरू हो जाती है अब ट्रेनिंग के पहले दिन जाओमी मिंग टैन को बॉक्सिंग लफ देती है और रिंक के अंदर खड़ा कर देती है फिर उस पर धना धन पंचिस उतारती है और वो डर के मारे अपनी आँखे बंद कर लेता है फिर जाउमी उसे आंके खुला रखने को कहती है और फिर से पंचिस करने लगती है अब मिंक टैन फिर आंके बंद कर लेता है जाउमी बताती है कि तुम्हें हमेशे अपने आंके खुली रखनी चाहिए और अपोनेंट की मूब्स पर ध्यान देना चाहिए तब ही तो तुम डिफेंस कर पाओगे और हाँ एक बात याद एकना और जैसे मौका मेरे तो तुम्हें उस पर अटैक भी कर देना फिर उ मिया से कहती है कि अंदर आजाओ हम दोनों इसे डेमो दिखाएंगी और मिया इसी मौके का इंदजार कर रही थी और खुशी खुशी अंदर आकर सच में जाओमी को अटैक करने लगती है अब जाओमी खुब डिफेंड करती है और कहती है कि ये डेमो है मेरे जान अराम से लेकिन तुम तो मुझ को सच में अटैक कर रही हो तो वो कहती है कि हाँ यार रियल अटैक करूँगी तभी तो मिंग टैन ठीक से सीख पाएगा और इसके बाद वे फिर मिंग टैन को ट्रेन करती है और उसे पंच पे पंच मारती जाती है अब अगले शॉट में जैंग जी कॉलेज के प्रिंसिपल को दिखाते हैं जो सुनाओ कॉलेज के प्रिंसिपल से मिलते हैं और बात ही करने लगते हैं सुनाओ के कॉलेज पिंसिपल एक पावरफुल मूब करते हैं जिससे हवा उनकी कंट्रोल में आ जाती है फिर वो हवा से जैंग जी के पिंसिपल को अटेक करते हैं लकिन हमारा पिंसिपल उसे बड़ी आसानी से लोक लेते हैं और कहते हैं कि लगता है तुम्हारे मूवमेंट में वो दम नहीं रहा प्रिंसिपल बनने के बाद क्या तुमने प्रैक्टिस को छोड़ दिया है नहीं ऐसी बात नहीं है मुझे तो लगता है मास्टर ने आपको मुझसे बहतर ट्रेन किया है और अब हमें बता चलता है कि इन दोनों प्रिंसिपल ने एक ही मास्टर से ये मार्शल आर्ट सीखी थी और इनमें से जैंग्जी के प्रिंसिपल सीनियर है अब वो कहते हैं कि आपकी कॉलेज स्टुडेंट्स हर बात पर लड़ने लगते हैं कि आपने उनको कॉलेज के रूल्स के बारे में नहीं बताया तो ये कहकर वो फिर से वही मुवमेंट करते हैं और इस बार भी हमारे प्रिंसिपल आसाने से उसको टैकल कर देते हैं और कहते हैं कि मेरे स्टुडेंट्स की कोई गलती नहीं है आपके स्टुडेंट्स नहीं उनको उक्साय होगा चले एन बातों को यहीं छोड़ देते हैं और यह कहकर वो एक नया मुमेंट करते हैं जिससे दूसरे प्रिंसिपल एक दम कापने लगते हैं और भी दिखाते हैं कि दोनों प्रिंसिपल्स बिल्को लड़ने के लिए तयार पोज में खड़े हो जाते हैं लेकिन हमारे प्रिंसिपल कहते हैं कि हमें इस तरह नहीं लड़ना चाहिए बलकि हमारे स्टुडेंट्स को यह सीख देनी चाहिए कि वो मिल जूल कर रहें और एक दूसरे के साथ अपने स्किल्स को शेयर करें दूसरे प्रिंसिपल को भी ये बात ठीक लगती है और वो मान जाता है अब अगले शॉट में दिखाते हैं कि मिंग टैन अब तक जाओमी से मार खा रहा है लेकिन मार खाते खाते वो अचानक डिफेंस करने लगता है अब ये देखकर जाओमी और मिया दोने ही चौंग जाती है वा तुम तो भाजली सीख गया और ये कहकर दोनों खुश होती है मिंग टैन को खुद विश्वावस नहीं होता और वो भी खुश हो जाता है फिर भारा कड़व में पूशती है तुम इतनी जल्दी कैसे सीख गए क्या तुमने पहले कोई ट्रेनिंग ली थी तो मिंग टैन बताता है कि बच्वाव में मैंने थोड़ी ट्रेनिंग ली थी लेकिन बाद मैं छोड़ दी थी लेकिन अपके बाद ट्रेनिंग मत छोड़ना ठीक है ये कहकर जामी उसके पैर दबाने लगती है और कहती है कि बॉक्सिंग के बाद पैर की मसल्स भी स्ट्रेस हो जाती है इसलिए उनको मसाज करना बेहरी जरूरी है और मिया से रहा नहीं जाता और वो कहज़े कि तुम कुछ जादे कर रही हो मैं उसके पैर को मसाज करूँगी और कहकर हीरो के पैर दबाने लग जाती है फिर दिखाते हैं कि फैंग्यू रात हो कार में जा रही है लेकिन अचानक एक शॉप को देकर उतर जाती है ये वही आइसक्रीम वाली शॉप है जहां मिंग्टैन रैबिट के बेस में नौटिस मारता था और एक दिन उसने फैंग्यू के लिस ट्रोबेरी आइसक्रीम भी रिजर्व करके रखी थी वो अंदर जाकर कॉफी ओडर करती है और बहार आकर बैट जाती है फिर उसकी कॉफी भी आ जाती है और वो उस बड़े रैबिट को बुलाती है वो नहीं जानती कि उसके अंदर मिंग्टैन ही है मिंग्टैन घबरा जाता है कि कहीं सको पता तो नहीं चल गया और वो पास आता है तो फैंक्यू बताती है कि उस दिन तुमने मेरे लिए ऐस्क्रीम रिजर्व करके रगी थी इसलिए आज मैंने तुम्हारे लिए एक काफी मंगवाई है इतना ही नहीं बच्वन में मेरे पास एक रैबिट की गुडिया थी जो मुझको बहुत ही प्यारी थी तुम बिलकुल उस गुडिया की तरह दिखते हो और मैं नहीं जानती की इस रैबिट के मास्क के अंदर कौन है और ये भी नहीं जानती की तुम बोल भी सकते हो या नहीं लेकिन मैं तुमको अपनी वही गुडिया समझकर एक बहुत ही पर्सनल बात शेयर करना चाते हो तब ही जाकर मुझको तसली मिलेगी मेरा एक दोस्त है और वो मुझको बहुत ही अच्छा लगता है मैं हमेशे उसकी हैल्प करना चाती हूँ लेकिन वो हर बार मेरी मदद को ठुकरा देता है पर इसमें उसके कोई गलती नहीं है बलकि मेरी गलती है जब भी मैं उससे मिलती हूँ तो मैं खुद को भूलकर उससे बहुत ही हाश भीप करती हूँ लकिन फिर भी वो मुझको बहुत ही प्यारा है और मैं उसकी मदद करना चाहती हूँ लेकिन कैसे करूँ ये समझ नहीं पाती अब इस तरह वो बहुत ही मोश्टनी होकर बात कर रही होती है और मिंग्टैन अंदर से सुन रहा होता है फिर फैंग्यू कहती है कि बहुत देर हो गई है इसलिए मुझको जाना होगा लेकिन तुम्हें काफी जरूर पीना ठीक है और ये कहकर वो चले जाती है अब मिंग्टैन सूच में पढ़ जाता है कि ये जरूर मेरे बारे में ही कह रहे थी और तब उसके चेहरे पर एक छूटी सी और प्यारी सी स्माइल आती है अब मिंग्टैन अपनी प्रैक्टिस खत्म करके कार वाश के जगे पर आ जाता है वो यहां पार टाइम जॉब कर रहा है और तब मिया, जाउमी और बैयूनों आते है मिया और जाउमी कहती है कि तुम हर रोज सुबह प्रैक्टिस करते हो फिर क्लासेज अटेंड करते हो और शाम को यहां काम करने आ जाते हो पर आज हम सम्मिल कर तुम्हारी मदद करने वाले है क्योंकि तुम बहुत ठक गए होंगे बैयूनों कहता है कि यार मैं भी रोज प्रैक्टिस करता हूँ और शाम को अपने होटल में काम करता हूँ अब फैंग्यू भी उसकी मदद करने के लिए बहाँ पर पहुंच जाती है। उसको देखकर तो ये लोग बिल्कुल ही चॉंग जाते हैं कि ये भी हाँ पर लेकिन बॉय उनों को तो फैंग्यू बहुत ही पसंद है। वो कहता है अच्छा वाफ आ गई हम मिंग्टैन की मदद करेंगे और आप मेरी मदद कर लीजिए ओके और अब फैंग्यू मिंग्टैन से युनिफॉर्म बंगती है। मिंग्टैन भी खुशी खुशी उसको युनिफॉर्म निकाल कर देता है। यार एक कार वाश करने के लिए कितने युनिफॉर्म गंदा करोगे। एक्चुली है मेरा पर्सनल कमेंट है दोस्तों। लेकिन कार वाश करने के बहाने ये सब मिलकर खुब इंजॉय कर रहे होते हैं। अब ये सब एक साथ एतने खुश होते हैं कि सारे के सारे कार्ज को एकड़म चमका देते हैं अब सारा काम खत्म करके ये लोग रेस्ट कर रहे होते हैं तब मिंग टैन को कल की बात याद आती है और वो सबसे कहता है कि मुझे आप लोगों को एक बहुत important बात बतानी है आप सबसे मिलने से पहले मैं कभी किसी से कोई मदद नहीं लेता था हर काम खुद ही करना चाहता था लेकिन मुझे लगता है कि तुम सब मेरे सचे दोस्त हो तुम लोग मेरी मदद करो या ना करो या अलग बात है पर तुम सब मन ही मन मेरी मदद करना चाहते हो और मेरे ले तो यही बहुत बड़ी खुशे की बात है मैं बहुत लगी हूँ कि मुझे तुम जैसे फ्रेंड मिले ये सुनकर फैंग्यू भी बहुत ये खोश होती है और मिंग्टैन को अच्छी से देखने लगती है मिंग्टैन भी फैंग्यू को देखने लगता है और देखिये ये मिया बीच में क्या कर रही है वो से में दोनों को बार बार देख रही है अब अगले सीर में प्रिंसिपल मिस्टर वегдаक्ट से कहते हैं कि मैंने उस दूसरे कॉलेज के प्रिंसिपल से बात कर लिये हम दोनों चाहते हैं कि दोनों कॉलेजिस के बीच शान्ती बने रहे और वो कभी न लडए future में वे एक होकर अपने skills develop करें यही हम दोनों का सपना है इसलिए मैं 2-3 दिन बाद एक dance party अरेंज करने वाला हूँ उस party में हम दूसरे college के students को भी यहाँ पर invite करेंगे इसलिए आप हमारे सारे students को inform कर दीजिए अब Mr. Weng सारे students को message कर देते हैं कि अब fighting training के practice के साथ साथ dance की practice भी कर लेना दो दिन में college की students की dance party होने वाली है इसलिए अपने dance partner को खुद ही choose कर लेना अब students masses देखकर बिल्कुल शौक हो जाती है क्योंकि इन्हें सिर्फ fighting या आती है dance वगरा तो आता नहीं वेकिन फिर भी dance के नाम पर ये खुश हो जाती है पर मिया कहती है कि कुछी दिन में tournament होने वाला है और अभी dance practice करना जरूरी है क्या मैं तो नहीं करूंगी ये कहकरो मिंग टैन को अपने taekwondo club में ट्रेनिंग के ले लेके जाती है और फिर वो हवा में ओड़कर ऐसा तगड़ा डैमो देती है कि मिंग टैन की तो बोलती बंद हो जाती है इतने दिन तो ये इतनी क्यूट सी लड़की लग रही थी यहां तो बिलकुल एक दम प्रो की तरह परफॉर्म कर रही है फिर मिय और जामे की फायरा शुरू हो जाती है अब में टैने खो़धी प्रनी लगता है उसको बताया गया है कि इस फायट में बैलेंस बहुत ही ज़रुरी है इसलिए वो बैलेंस से रेलेटेड किकिंग प्रनी सी करता है उसकी किक को देखकर तो ये दोनों हैरान रहाती है इसने अभी तो ट्रेनिंग शुरू किये लेकिन इसकी किक देखकर तो लगता है कि ये अल्डेटी ट्रेंड है क्या ये कोई जीने से चो इतनी जल्दी सी गया और इन दोनों को हरान कर देने वाले शॉट के साथ ही दोस्तों यहां पर यह एपिसोर खत्म होता है अगर इस तरीज़ आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए कॉमेंट्स में जरूर बताएगा कि यह स्तरीज़ आपको इतनी पसंद क्यों आ रही है साथ ही साथ अपने फ्रेंड सरकल में इसे शेयर जरूर कीजिए और फाइनली थैंक्स वर वाचिंग